Hello students, welcome back to my channel. और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ चैप्टर नंबर एट की हिन, आ, मतलब हिंदी में लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन की सीरीज़ लेके आया हूँ। इसमें चैप्टर नंबर एट पढ़ाने जा रहा हूँ आज मैं, जो कि एक Kavita Ke bahane या Baat Sidhi si thi, Baat Sidhi si thi पर, जो कि Kunwar Narayan Singh के द्वारा लिखा गया है। ये srajan बुक का, srajan की जो बुक है ट्वेल्थ क्लास की हिंदी की, उसका पद्य खंड का एट्थ चैप्टर है और इसके बाद लास्ट चैप्टर बचा है, लास्ट चैप्टर बचा है जो कि है मतलब सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा लिखा गया है। तो उसका भी मैं हिंदी एक्सप्लेनेशन जल्दी से डाल दूंगा। तो चलो आ, मतलब अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप जल्दी से आ, इस क्विक रिवीजन सीरीज़ या फिर एक तरीके से बोल सके तो इस मतलब चैप्टर के जो एक्सप्लेनेशन है उससे आप जल्दी से जल्दी हिंदी का कोर्स कवर कर पाए, ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम ना आए। जो अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो मतलब आपको मैथ साइंस, मैथ साइंस और इंग्लिश, मैथ साइंस और फिजिक्स केमिस्ट्री इनमें मतलब बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ता है। तो इसके लिए मैं इनको पहले से ही डाल रहा हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> इस चैप्टर में मैं हिंदी एक्सप्लेनेशन अभी करने जा रहा हूँ। तो ये चैप्टर नंबर एट है, Kavita Ke bahane या Baat Sidhi si thi पर, जो कि Kunwar Narayan Singh के द्वारा लिखा गया है। इनका जन्म हुआ था नाइनटीन नाइनटीन ट्वेंटी सेवन के अंदर, उन्नीस सौ सत्ताईस के अंदर, और मृत्यु इनकी ज्ञात नहीं है या फिर ये मरे ही नहीं होंगे। तो नई कविता आंदोलन के प्रमुख कवि कुंवर, Kunwar Narayan Singh का नाम तीसरे, तीसरे तार सप्तक nineteen fifty nine, nineteen, nineteen fifty nine की अग-, अग्रगण्य कवियों में लिया जाता है। जो उन्नीस सौ उनसठ के जो कवि है, तार सप्तक जो कवि है उनके अंदर लिया जाता है। ये अपनी रचनाशीलता में इतिहास और मिथक के माध्यम से वर्तमान को देखते हैं और उनका रचना, इनका, उनका रचना संसार व्यापक नाइनटीन फिफ्टी, उन्नीस सौ पचास में आसपास काव्य लेखन की शुरुआत अपने वाले कुंवर नारायण, आ, मतलब करने वाले, करने वाले कुंवर नारायण ने कविता के साथ साथ कहानियाँ, लेखन, फिल्म, साक्षी, समीक्षाएं भी लिखी है। और इनका, उनका कहना था कि कविता मेरे लिए कोई भाव युक्ता, भावुकता ही, भावुकता हाय हाय ना होकर यथार्थ के प्रति, यथार्थ के प्रति प्रौढ़, प्रौढ़, प्रौढ़ प्रतिक्रिया में मार्मिक अभिव्यक्ति है। और इसके प्रमुख कविता संग्रह चक्रव्यूह, परिवेश में तुम हम, हम तुम, परिवेश में, परिवेश हम तुम, और आप आपने सामने अपने सामने तुम, आ, कोई दूसरा नहीं, वह इन दिनों, इन दिनों भी है। उसके बाद में आत्मजी, आत्मजयी तथा वाजश्रया, वाजश्रया के बहाने इन दो खंडों के का, इन दो खंड, इनके दो खंड, उनके दो खंड काव्य है। और आकारों के आसपास इनका कहानी के स, आ, स, आ, मतलब आकारों के आसपास इनके कहानी संग्रह हैं। इनके अलावा आज और आज से पहले नामक समीक्षा ग्रंथ भी है। और प्रति पाठ्य पुस्तक में संकलित कविता Kavita Ke bahane भौतिकता यांत्रिकता के दौर की कविता की महत्ता को दर्शाती है। और कविता की उड़ान सीमित सीमांतित है और कविता का खिलना उसकी महक भी सीमा सीमांतित है। और कविता के असीम सपनों की तरह कविता का दायरा भी सीम असीम है। जहाँ पर सृजनात्मक ऊर्जा होती है वहाँ सीमाओं के दायरे स्वतः टूट जाते हैं। सीधी सी थी पर भाषा Baat Sidhi si thi पर भाषा की सहजता पर बल देती है। ज़्यादा घुमावदार भाषा के चक्कर में कभी कभी सीधी सी बात भी उलझकर अग्राह यानी बहुत ज़्यादा टेढ़ी बन जाती है। और अच्छी बात अच्छी कविता का srajan, अच्छी बात या अच्छी कविता का srajan सही srajan सही सहज शब्द से ही जुड़ना ही है। सही सहज शब्द होते हैं उनसे जुड़ना ही है। तो चलिए इसका हिंदी एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। Kavita Ke bahane इस चैप्टर का नाम है। फर्स्ट कविता है उसका नाम है Kavita Ke bahane. कविता एक उड़ान है चिड़िया के बहाने, कविता की उड़ान भला चिड़िया क्या जाने, बाहर भीतर इस घर उधर उस घर, Kavita Ke bahane कविता के पंख उड़ने के चाहें। तो कविता एक उड़ान है चिड़िया के बहाने, चिड़िया के बहाने देखे ना, चिड़िया उड़ती है उसके वहीं उसके बहाने देखे, मतलब उसके साथ साथ देखे तो, तो कविता चिड़िया तो उड़ती है और कविता भी आ, क्या है, एक कविता का भी एक उड़ना, कविता भी एक उड़ना ही है चिड़िया के बहाने। चिड़िया के आ, साथ देखे तो कविता भी एक तरीके से उड़ना ही है। कविता की उड़ान भला चिड़िया क्या जाने, लेकिन जो कविता की उड़ान होती है, क्योंकि जो कविता की जो सीमाएं होती हैं मतलब उड़ान होती है वो असीमित होती है, वो असीमित मतलब बहुत दूर तक जा सकती है, बहुत दूर तक कोई सीमित नहीं होती है इसकी उड़ान होती है। मतलब कोई कविता यहाँ पे लिखी गई है तो क्या पता वो किसी और देश में भी जाके प्रसिद्ध हो सकती है। तो ये होती है कविता की उड़ान। और क्योंकि चिड़िया की उड़ान होती है वो सीमित होती है, बाहर भीतर वो चिड़िया केवल इस घर से उस घर यानी किसी घर के अंदर या बाहर जा सकती है, यहाँ इस घर उस घर, इस घर से उस घर तक जा सकती है, ज़्यादा दूर अपने पंखों के पंखों के कारण बस वो उड़ती है। और कविता के पंख लगा उड़ने के माने चिड़िया क्या जाने, कविता होती है वो पंख अपने जो कविता रूपी पंख होते हैं उनको लगाकर उड़ने लग जाती है। और वो उसकी जो कविता की उड़ान होती है वो असीमित होती है एकदम बिल्कुल। ऐसा आ, कुछ भी नहीं होता कि मतलब कविता लिखी गई है तो केवल यहीं पे फेमस होगी, यहीं के लोग उसको पसंद करेंगे। कविता है लिखी गई है तो उसको सारे के सारे संसार के लोग अगर वो अच्छी होगी तो उसको ज़रूर पसंद करेंगे। तो कविता की जो उड़ान होती है वो असीमित होती है और चिड़िया की उड़ान क्या होती है, सीमित होती है। तो कविता एक उड़ान है चिड़िया के बहाने, कविता तो एक उड़ना है क्या चिड़िया के बहाने, कविता की उड़ान भला चिड़िया क्या जाने। कविता की उड़ान को चिड़िया नहीं जान सकती, क्योंकि कविता की जो उड़ान होती है वो असीमित होती है, चिड़िया की उड़ान बहुत ज़्यादा सीमित होती है। चिड़िया इस घर उस घर, बाहर से भीतर जा सकती है, और कविता अपने कविता रूपी पंख लगाकर उड़ने के माने चिड़िया क्या जाने, चिड़िया उसकी उड़ान को क्या जान सकती है। चिड़िया बहुत मतलब बहुत ज़्यादा दूर तक उड़ उड़ लेती है। कविता अब देखें, कविता के बच्चे बच्चे खिलौने के साथ में उसका कंपैरिजन किया गया है। कविता एक खिलौना है, फूलों कविता एक खिलना है, फूलों कवि मतलब फूल से उसका कंपैरिजन किया गया है, फूल के खिलने से। कविता एक खिलना है, कविता भी एक क्या है, खिलना है फूलों के बहाने, फूलों के बहाने कविता का खिलना फूल क्या जाने। कविता जो है उसका खिलना अर्थात उसका प्रसिद्ध होना भला फूल क्या जाने। बाहर भीतर इस घर उस घर बिना मुरझाए महकने के माने फूल क्या जाने। जब एक फूल खिलता है, अगर देखिए कोई भी एक फूल होता है, वो अगर खिलता है तो केवल उसके जो आसपास होते हैं वहीं पे क्या देता है वो, मतलब सुगंध आती है। और फूल क्या होता है, थोड़े दिनों बाद में वो मर जाता है और उससे फिर सुगंध आना बंद हो जाती है। और या उसको देखकर केवल कुछ लोग ही होते हैं जो खुश हो पाते हैं, मतलब उसको देख पाते हैं। और कविता की उड़ान का इससे कंपैरिजन किया गया है। जो कविता होती है उसकी उसकी जो उसका जो खिलना होता है, अगर वो खिल जाती है यानी जो प्रसिद्ध हो जाती है या फिर अच्छी होती है कविता, तो वो क्या करती है, वो सारे के सारे लोगों में फैल जाती है। ऐसा नहीं है कि वो कविता यहाँ पे बनी है तो यहीं पे रहेगी, उसकी उड़ान या उसका जो महकना होता है वो सारे के सारे संसार में हो जाता है और सारे के सारे संसार में हो जाता है। और बिना मुरझाए जो कविता होती है वो कभी भी पुरानी नहीं होती, कभी भी ख़राब नहीं होती। कविता होती है वो हमेशा अमर रहती है, कब अमर अजर रहती है और कभी भी वो पुरानी कविता नहीं होती। मतलब कविता होती है वो कभी भी पढ़ लो, लेकिन हमारे लिए क्या रहती है, हमेशा एकदम नई की नई ही रहती है। उससे वही खुशी मिलती है जो हज़ारों साल पहले मिलती थी। तो कविता कभी भी मुरझाती नहीं है, बल्कि जो फूल होता है वो एक दो दिन में मुरझा जाता है। फूल की जो खुशबू होती है वो एक सीमित स्थान तक होती है, इस ए, एक या दो घर के आसपास होती है। बल्कि जो वो कविता की जो खिलना होता है, मतलब कविता जब खिलती है या कविता जब दिलीज हो, कविता जब वो होती है, प्रसिद्ध होती है, तो वो एकदम बहुत ज़्यादा दूर तक फैल जाती है और सारे के सारे लोग उसको पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा लोग उसको पढ़कर भी खुश होते हैं। और कविता एक खेल है बच्चों के बहाने। अब इसका बच्चों के खेल से कंपैरिजन किया गया है और बताया गया है कि कविता एक खेल है, कविता एक खेल है बच्चों के बहाने बाहर भीतर इस घर उस घर, यह घर वह घर सब एक कर देने के माने बच्चा क्या जाने। अब कविता को बताया गया है बच्चों के खेलने से, जिस प्रकार से कि बच्चे होते हैं वो एक मतलब एक दूसरे घर के बच्चे साथ साथ खेलते हैं और दो घरों में अगर लड़ाई होती है तो वो साथ साथ खे साथ साथ खेलते हैं, एक के घर में दूसरा जाता है, दूसरे के घर में पहला जाता है। तो क्या होता है, मतलब दोनों के दोनों परिवार मिल जाते हैं, परिवार मिल जाते हैं, मतलब उन दोनों में आपसी जो भेदभाव होता है वो टूट कर उनमें वापस से प्रेम आ जाता है, या फिर बोले तो एक तरीके से दोस्ती हो जाती है।
तो बच्चे होते हैं वो खेल खेल में दो परिवार को जोड़ देते हैं। उसी प्रकार से जो कविता होती है वो एक खेल होती है, बच्चों के बहाने कविता भी होती है, वो क्या कर देती है, सारे के सारे लोगों को जोड़ देती है, एक दूसरे लोगों को जोड़ देती है, जो सारे कवि होते हैं उन सबको जोड़ देती है एक अच्छी कविता, और सारे के सारे जो कवि है या सारी की सारी जो विचारधारा है उनको एक कर देती है कविता। सब घर एक कर देने के माने जो कविता होती है या जो बच्चे होते हैं वो घर घर खेलते हैं तो सारे के सारे घरों को एक कर देते हैं। उसी तरीके से जो कविता होती है वो सारे के सारे जो कवि होते हैं या सारी की सारी जो सोच होती है सबको खुश कर देती है, या फिर मान सकते हैं अपन कुछ भी, तो ऐसे क्या कर दिया सबको खुश कर देती है कविता भी, या सब के सारे के सारे जो कवि होते हैं या कुछ भी सारे के सारे लोग होते हैं उन सबको खुशी प्रदान करती है और सबको एक कर देती है। बच्चा ही जाने और मतलब ये जो बच्चा ही जानता है इस चीज़ को, क्योंकि वो मतलब वो कर देता है दो घरों को एक। फिर उसके बाद में Baat Sidhi si thi, ये दूसरी दूसरी कविता है इसी चैप्टर की। इस कविता में इस कविता में जो कुंवर कवि है बताते हैं, कवि हरिवंश हरिवंश राय बच्चन बताते हैं कि Baat Sidhi si thi. जो पहले जो कविता कवि ने कोई कविता लिखी होगी तो कविता की जो बात थी वो पहले एक सीधी सी थी, Baat Sidhi si thi यानी Baat Sidhi si thi, पर एक बार, लेकिन एक बार भाषा के चक्कर में, मतलब भाषा थोड़ी चेंज करने में या भाषा का थोड़ा वो प्रभाव डालने के चक्कर में जरा सी टेढ़ी फंस गई, मतलब थोड़ी सी टेढ़ी फंस गई, जो बात बात थी वो थोड़ी सी टेढ़ी फंस गई, मतलब उसका अच्छे से अर्थ नहीं निकल पाया। तो उसे पाने की कोशिश में, उस अर्थ को पाने की कोशिश में या उस अच्छी जो अलंकृतता थी या फिर उसको सजाने के चक्कर में तो ऐसा हो गया था, लेकिन उसको मतलब वापस से अच्छा अच्छी कविता को पाने के चक्कर में कोशिश में भाषा को उल्टा पलटा, जो भाषा थी उसको उल्टा पलटा, यानी जो भाषा थी मतलब उसको चेंज वेंज किया, तोड़ा मरोड़ा, यानी भाषा के टुकड़े किए, भाषा के टुकड़े तो नहीं किए बेसिकली, शब्दों को तोड़ा मरोड़ा और घुमाया फिराया, जो शब्दों का जो अर्थ है उसको घुमाया फिराया कि बात बने, जो बात है जो कवि कहना चाहता है वो बन जाए। फिर या फिर भाषा से बाहर आए, जो अर्थ असली अर्थ है वो भाषा से बाहर आए, लेकिन उससे लेकिन इससे भाषा के साथ साथ जो ये मतलब ये जो कवि ने प्रयास किए थे इनमें भाषा के साथ साथ जो भाषा थी उसके साथ साथ बात जो थी, जो बात कवि कहना चाहता था वो और भी पेचीदा होती चली गई। जो बात थी जो कवि कहना चाहता था वो और भी ज़्यादा पेचीदा होती गई और सारी मुश्किल को धैर्य से बिना समझे, सारी मुश्किल जितनी भी मुश्किल थी उसको धैर्य से बिना समझे, बिना धैर्य से मतलब शांत शांत मन से समझे बिना कवि ने मैं पैंच को आ, मैं पैंच को खोलने की बजाय कवि कवि वो जो है हरिवंश राय बच्चन उन्होंने बोल वो बोल रहे हैं मैंने कवि मैं पेज को खोलने की बजाय जो पेज था या कविता जो मैंने मतलब कुछ किया था उसमें गड़बड़ की थी उसको सही करने की बजाय, यानी जो कविता है उसका सही सार निकालने की बजाय।
उसे बेहतर कसता चला गया। उसको है ना मतलब और भी ज़्यादा घुमाता फिराता चला गया और भयंकर वाली मैंने क्या बना दी, एक लैंग्वेज बना दी, लैंग्वेज में कविता बना दी। क्योंकि इस इस कर्तव्य से मुझे जब भी मैं ये काम कर रहा था या फिर लोगों ने जब मेरी इस कविता को देखा तो इस कर्तव्य यानी इस कार्य में पर मुझे पर के इसके अंदर मुझे साफ सुनाई दे रही थी, यानी साफ साफ शब्दों में सुनाई दे रही थी तमाशबीनों की शाबाशी और वाह वाह। तमाशबीनों यानी जो तमाशा देखने वाले होते हैं उनकी शाबाशी के वाह वाह कर रहे थे वो जो लोग, शाबाशी और वाह वाह थी उनकी शाबाशी और वाह वाह मुझे साफ साफ सुनाई दे रही थी। तो कवि ने उसको सुलझाने की बजाय बाकी उसको क्या करता गया, कसता चला गया, मतलब उसको भाषा को और टफ बनाता चला गया या तोड़ता मरोड़ता चला गया, बहुत ज़्यादा अलंकृत करता चला गया। फिर उसके बाद में कवि बोलता है, कवि हरिवंश राय बच्चन बोलते हैं कि आखिरकार वही हुआ। कवि जो बोल कवि बोलते हैं कि आखिरकार वही हुआ। लास्ट में क्या हुआ, लास्ट में वही हुआ जिसका मुझे डर था, जिसका कवि को डर था, जोर ज़बरदस्ती से, मतलब सारे के सारे लोग उन पे तालियां बजा रहे थे कि अच्छी है या फिर वाह वाह दे रहे थे, उसके कारण जोर ज़बरदस्ती में मतलब कवि है वो ज़बरदस्ती करता गया, बात की चूड़ी मिल गई। जो बात थी मतलब जो बाहर निकाल के मुझे कहनी थी वो निकल नहीं पाई और अंदर ही अंदर रह गई। बाहर भाषा के चक्कर में जो बाहर भाषा मैंने चेंज कर दी थी, अलंकृत कर दिया, भाषा को इतना वो कर दिया, तोड़ा मरोड़ा, उसके कारण जो भाषा में जो अर्थ निकालना था मेरे को वो अंदर ही रह गया, अर्थात बात की चूड़ी मिल गई। जो बात मुझे कहनी थी उसकी चूड़ी मल मर गई, मतलब अब जैसे कील की चूड़ी मर जाती तो वो आगे नहीं खिसकती, वैसी बात वापस निकलने वाली नहीं थी अब। और अब भाषा बेकार में घूमने लगी थी, और जो भाषा थी वो बेकार में घूमने लगी थी, मतलब उसका कोई अर्थ नहीं था, है ना। तो भाषा बेकार में घूमने लगी थी। हार कर मैंने उसे कील की तरह, अब जो कवि है हरिवंश राय का बच्चन जो कवि है उन्होंने वो बोल रहे हैं कि हार कर कवि है सारी की सारी जो भाषा है वो बेकार घूमने लगी और उसका कोई अर्थ नहीं निकला, तो हार कर जो कवि है उसने उसे कील की तरह, कील जैसे होती है तो उसकी तरह उसे उसी जगह पे ठोक दिया, जैसी थी उसी को वैसा का वैसा ही पोइट्री को उसने, पोइट्री है जो कविता लिखी थी उसने उसको वहीं के वहीं फुल स्टॉप करके ख़त्म कर दिया। फिर ऊपर से ठीक ठाक थी, मतलब बाहर से देखने में पढ़ने में तो अच्छी लग रही थी, पर अंदर से लेकिन उसका अर्थ निकाल के देखते, पर अंदर से लेकिन उसका अर्थ निकाल के देखते तो ना तो उसमें कसाव था, ना उसमें कोई अर्थ था, ना ताकत, ना उसमें कोई स्ट्रेंथ तक, शक्ति, पावर या फिर कोई भी जो मतलब वो एक्सप्रेस करना चाहता था कवि, वो ताकत नहीं थी उसके अंदर, पावर नहीं थी उस कविता के अंदर, कविता के अर्थों में ना तो उसमें कसाव था, ना कोई उसका अर्थ निकल रहा था, और ना उसमें कोई ताकत थी, ना उसके अर्थों में कोई ताकत थी, है ना।
बात नहीं, बस वो पढ़ने में ही अच्छी लग रही थी। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह, फिर उसके बाद में जो बात मैं निकालना चाहता था, वो कहना चाहता था, उसने एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी। बात थी वो मुझसे शरारती बच्चे की तरह खेल रही थी कि वो छुप गई, बात थी वो छुप गई और बाहर से भाषा ने कब्जा कर लिया उसके ऊपर, मतलब भाषा एकदम वो हो गई उसके ऊपर भारी भाव हावी हो गई। उसने पसीना मुझे पसीना पोंछते हुए देखकर पूछा, भाषा थी यानी जो बात थी, जो असली बात मैं कहना चाहता था, उसने जब मैं पसीना पोंछ रहा था, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था, तो मुझे पसीना पसीना पोंछते हुए देखकर बोली, क्या तुमने भाषा को, वो कहने लगी, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना नहीं सीखा। मतलब भाषा को सहूलियत यानी सहूलियत यानी अच्छे ढंग से बरतना यानी बयां करना या फिर लिखना, एडिट करना नहीं सीखा, कभी भी नहीं सीखा। क्या तुमने भाषा को अच्छी तरह से बोलना नहीं सीखा या लिखना नहीं सीखा या सजाना नहीं सीखा या काव्य में डालना नहीं सीखा, ऐसा करके जो बात थी वो मुझसे पूछने लगी। तो थैंक यू स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। थैंक यू, धन्यवाद।